सरेआम अंपायर ने की पाकिस्तान के साथ बेईमानी। अंपायर ने बाबर को बीच मैदान पर रुला दिया। एक ओवर में दो दो बार कर दी बेईमानी। पाकिस्तान साउथ अफ्रीका के बीच शुक्रवार को खेले गए रोमांचक मुकाबले में पाक टीम को एक बार फिर हार का सामना करना पड़ा। इस हार के बाद पाकिस्तान टीम का सेमीफाइनल में पहुंचना काफी मुश्किल हो गया है। ये उसकी छह मैचों में चौथी हार थी। हालांकि पाकिस्तान की हार के लिए अंपायर के फैसलों को भी जिम्मेदार मान रहे हैं। ये फैसले छियालीसवें ओवर की आखिरी बॉल पर देखने को मिले। हुआ यूं कि इस ओवर में हारिस रूफ तीसरी गेंद पर लुंगी एनगिडी को आउट कर चुके थे। अब पाकिस्तान से जीत बस एक विकेट दूर थी। रूफ ने नए बल्लेबाज तबरेज शमसी को आखिरी बॉल डाली तो ये पिच होकर सीधा अंदर की ओर आई, जिस पर शमसी बीट हुए और गेंद पैड पर लगकर बाहर निकल गई। रूफ ने बिना देर किए जोरदार अपील कर दी, लेकिन अंपायर ने उंगली नहीं उठाई। तुरंत बाद रूफ ने रिव्यू ले लिया, जिसमें नजर आया कि पिचिंग आउटसाइड ऑफ थी, इंपैक्ट इन लाइन था, जबकि विकेट्स हिट कर रहा था। हालांकि यह अंपायर्स कॉल था, इसलिए शमसी आउट होने से बच गए। इस डिसीजन से हारिस रूफ, बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान समेत टीम के खिलाड़ी काफी निराश नजर आए। इससे पहले अंपायर एलेक्स कार्फ ने इस ओवर की पांचवीं गेंद को भी वाइड दे दिया था, जिस पर भी सवाल उठ रहे हैं। कहा जा रहा है कि यह गेंद शमसी के पैर से लगकर निकल रही थी। अंपायर के इस निर्णय पर फैंस दो भागों में बंट गए हैं। जहां एक ओर फैंस का कहना है कि अंपायर का डिसीजन ठीक था, तो वहीं दूसरी ओर कुछ ने इस पर सवाल उठाकर पाकिस्तान की हार का जिम्मेदार बताया है।